अध्याय एक, विचरते विचरते यात्रा। हरित वास वृक्ष के नीचे युवा भिक्खु स्वास्ति पालती मारे बैठा था और अपने श्वसन क्रिया पर ध्यान केंद्रित कर रहा था। वह वेणुवन विहार में एक घंटे से अधिक समय से ध्यान साधना कर रहा था, जबकि अन्य सैकड़ों भिक्षु वास के वृक्षों के नीचे अपनी फूस की कुटियाओं में बैठे साधना कर रहे थे। महान गुरु गौतम, जिन्हें लोग प्रेम से श्रद्धावश बुद्ध कहते हैं, इस विहार में 400 भिक्षु शिष्यों के साथ निवास करते थे। यद्यपि वहाँ निवासियों की संख्या अधिक थी, किंतु वातावरण बहुत शांत था। विहार का क्षेत्रफल 40 एकड़ था और यहाँ वास की नाना जाति प्रजातियों के वृक्ष लगे थे, जो मगध राज्य में जगह-जगह से लाकर यहाँ लगाए गए थे। यह विहार मगध की राजधानी राजगृह से इतनी सी दूर था कि यहाँ 30 मिनट में पहुँचा जा सकता था। सात वर्ष पहले राजा बिंबिसार ने यह विहार बुद्ध एवं संघ को दान में दिया था। स्वास्ति ने अपनी आंखें मली और मुस्कुराया। उसकी टांगें अभी भी मुड़ी थी, जिन्हें उसने धीरे-धीरे खोला। इस 21 वर्षीय युवा को मान्य सारिपुत्र ने, जो बुद्ध के वरिष्ठ शिष्य थे, तीन दिन पहले ही प्रव्रज्या दी थी। प्रव्रज्या समारोह के समय स्वास्ति के सघन सुनहरे बाल उस तरह से मोड़ दिए गए थे। बुद्ध के भिक्षु समुदाय यानी संघ का अंग बनकर स्वास्ति अत्यधिक प्रसन्न था। बहुत से भिक्षु उच्च घरानों में जन्मे हुए व्यक्ति थे, यथा बुद्ध के भाई नद, देवदत्त, अनिरुद्ध और आनंद। यद्यपि अभी स्वास्ति का इनके साथ परिचय नहीं कराया गया था। स्वास्ति ने इन्हें दूर से ही देखा भर था। अधिक प्रयोग से वर्गत हुए चीरव धारण किए हुए होने पर भी इनका अभिजात्य निश्चित रूप से झलकता था। ऐसे ऊंचे घरानों के लोगों का मित्र बनने में तो मुझे अभी पर्याप्त समय लगेगा, ऐसा स्वास्ति ने सोचा। लेकिन राजा के पुत्र होने के बावजूद उसे स्वयं बुद्ध और अपने बीच कभी दूरी का अनुभव नहीं हुआ था।
स्वास्ति अस्पृश्य था, जो उस समय भारत की जनता में प्रचलित वर्ण व्यवस्था के अनुसार सबसे नीचे वर्ण के लोगों से भी नीच जाति समझी जाती थी। पिछले दस सालों से वह भैंसों का चरवाहा था और भैंसों की देखभाल करता था, किंतु अब दो सप्ताह से वह सभी वर्णों के भिक्षुओं के साथ रह रहा था और ध्यान साधना कर रहा था। हर कोई उसके प्रति कृपा भाव प्रदर्शित करता, उसको नमन करता, किंतु वह स्वयं अभी तक सहज नहीं हो पा रहा था। उसे आशंका थी कि उसे पूर्णतया सहज होने में अभी वर्षों लग जाएंगे। जैसे ही उसके मन में राहुल का विचार आया, आंतरिक उल्लास से परिपूर्ण मुस्कान उसके चेहरे पर फैल गई। बुद्ध के पुत्र राहुल की आयु अभी अठारह वर्ष की ही थी और वह दस वर्ष की आयु से ही श्रामणेर के रूप में संघ में रह रहा था। दो सप्ताहों में ही राहुल और स्वास्ति में गहरी मित्रता हो गई थी। राहुल ने ही स्वास्ति को सिखाया था कि ध्यान के समय प्राणायाम कैसे करना है। राहुल यद्यपि अभी प्रव्रजित भिक्षु नहीं बना था, किंतु उसे बुद्ध की शिक्षाओं का पर्याप्त ज्ञान हो चुका था। प्रव्रज्या प्राप्त करने के लिए अभी उसे तब तक प्रतीक्षा करनी थी जब तक उसकी आयु बीस वर्ष की नहीं हो जाती। स्वास्ति को दो सप्ताह पूर्व के दिनों का स्मरण हो आया, जब गया के समीप स्थित उसके बेलग्राम में बुद्ध पहुँचे थे और उसे भिक्षु बनने के लिए बुलाया था। जब बुद्ध उसके घर पर पहुँचे तो स्वास्ति अपने छोटे भाई रूपक के साथ भैंसों को चराने के लिए गया हुआ था। उस समय घर पर भीमा और बाला थे। बुद्ध को देखते ही वह उन्हें तुरंत पहचान गई। वह स्वस्ति को ढूंढने के लिए उस ओर झपटी ही थी कि बुद्ध ने उससे कहा कि इसकी आवश्यकता नहीं है। उन्होंने कहा कि मैं और मेरे साथ चल रहे भिक्षु, जिसमें राहुल भी था, नदी तट तक चले जाएंगे और उसके भाई को खोज लेंगे। तीसरे पहर वे लोग नैरंजना नदी के तट पर आए, जहां स्वास्ति और रूपक भैंसों को रगड़ रगड़ कर नहला रहा था। बुद्ध को देखते ही दोनों युवक पानी में से निकलकर दौड़ते हुए नदी तट तक आए और करबद्ध प्रणाम करके उनके समक्ष प्रणत हुए।
स्वास्ति और उसके भाई को देखकर बुद्ध ने सस्नेह मुस्कान के साथ कहा, अरे तुम इतने बड़े हो गए। स्वास्ति अवाक था। बुद्ध का शांत मुखमंडल, उनकी स्नेहपूर्ण उदार मुस्कान और उनकी मर्म भेदिनी तेजोमयी दृष्टि देखकर स्वास्ति की आंखें छलछला आई। बुद्ध गैरिक चीवर धारण किए हुए थे, जिस पर धान के खेत की डिजाइन बनाते हुए कपड़े सिले हुए थे। वह अब भी नंगे पैर ही थे, जैसे कि आज से दस बरस पहले जब वह उसे इसी स्थान के आसपास मिले थे। दस वर्ष पहले इसी नैरंजना नदी और बोधि वृक्ष के नीचे उसने घटों बुद्ध के साथ घंटों बुद्ध के साथ बिताए थे। बोधि वृक्ष यानी पीपल वहाँ से बस इतनी ही दूर था कि नदी तट से वहाँ तक दस मिनट में पहुँचा जा सकता था। बुद्ध के पीछे खड़े बीस भिक्षु भी नंगे पैर थे और धान के खेतों की डिजाइन वाले गैरिक चीवर पहने हुए थे। अधिक ध्यान से देखने पर स्वास्ति ने पाया कि बुद्ध का चीवर अन्य भिक्षुओं के चीवरों से एक हाथ अधिक लंबा था। बुद्ध के साथ ही स्वास्ति की ही आयु का एक श्रामणेर खड़ा था, जो सीधे उसी की ओर देखता हुआ मुस्कुरा रहा था। बुद्ध ने अपने स्नेहपूर्ण हाथ स्वास्ति और रूपक के सिर पर रखे और बताया कि वह राजगृह जाते हुए यहाँ जानबूझकर रुके हैं। उन्होंने कहा कि तुम भैंसों को नहला लो, इसके बाद हम सब स्वास्ति की झोपड़ी तक साथ साथ ही चलेंगे। वापस आते समय बुद्ध ने स्वास्ति और रूपक का परिचय अपने पुत्र राहुल से कराया, जो अभी तक स्वास्ति की ओर मोहक मुस्कान के साथ देख रहा था। राहुल स्वास्ति से आयु में तीन वर्ष छोटा था, किंतु दोनों का कद एक बराबर था। श्रामणेर होते हुए भी राहुल के वस्त्र भिक्षुओं के जैसे ही थे। राहुल ने अपना भिक्षा पात्र रूपक को पकड़ा दिया था और स्वास्ति एक रूपक के बीच में दोनों नए मित्रों के कंधों पर प्रेम पूर्वक हाथ रखे हुए चल रहा था। उसने अपने पिता के श्रीमुख से स्वास्ति और उसके परिवारजनों के विषय में इतना कुछ सुन रखा था कि उसे प्रतीत हो रहा था कि वह उनसे पूर्ण परिचित है। दोनों भाई राहुल के इस प्रेमपूर्ण व्यवहार से स्नेह सिक्त हो उठे।
स्वास्थ्य के घर पहुंचने पर बुद्ध ने स्वास्थ्य को भिक्खु समुदाय में सम्मिलित होने और अपने साथ धर्म साधना करने के लिए आमंत्रित किया। दस वर्ष पूर्व जब वह बुद्ध से पहली बार मिला था तो उसने बुद्ध के श्री चरणों में बैठकर धर्म साधना करने का अनुरोध किया था और बुद्ध उसे शिष्य रूप में स्वीकार करने पर सहमत हो गए थे। अब स्वास्ति इक्कीस बरस का हो गया था और बुद्ध उसे लेने आ पहुँचे थे। बुद्ध उसे दिया हुआ अपना वचन भूले नहीं थे। रूपक भैंसों को उनके मालिक राम भूल के घर छोड़ने गया था। बुद्ध स्वास्थ्य की झोपड़ी के बाहर एक छोटी सी पीढ़ी पर बैठ गए और अन्य भिक्षु उनके पीछे खड़े हो गए। मिट्टी की दीवारों और फूस की छत से बनी स्वास्थ्य की झोपड़ी इतनी छोटी थी कि उसके भीतर सभी लोग बैठ नहीं सकते थे। बाला ने स्वास्थ्य से कहा, भैया, तुम बुद्ध के साथ जाओ। आज रूपक आप में से बड़ा तगड़ा है। जब आपने भैंसों की देखरेख करनी आरंभ की थी और मैं भी अब घर गृहस्थी का काम बखूबी संभाल सकती हूँ। आपने हमारा दस वर्षों से लालन पालन किया है और अब हम अपने पैरों पर खड़े होने की अवस्था में आ गए हैं। वर्षा का पानी जमा करने के लिए रखी पत्थर की कोठारी के पास बैठी भीमा अपनी बड़ी बहन की ओर बिना कुछ बोले देख रही थी। स्वास्ति ने भीमा की ओर देखा। वह प्यारी सी छोटी लड़की थी। जब स्वास्ति बुद्ध से पहली बार मिला था तो बाला की आयु छह वर्ष की, रूपक तीन वर्ष का और भीमा तो बस बच्ची ही थी। बाला भाई बहन का खाना वाना लेती थी और रूपक मिट्टी में खेला करता था। उनके पिता की मृत्यु के छह महीने बाद ही उनकी माता की भी मृत्यु हो गई थी। ग्यारह वर्ष की आयु में ही स्वास्थ्य परिवार का मुखिया बन गया था। स्वास्थ्य को भैंसों की देखभाल करने और चराने का काम मिल गया था। स्वास्थ्य बहुत परिश्रमी था, इसीलिए इतना कमा लेता था जिससे परिवार का पालन कर सके। वह छोटी बहन भीमा के लिए भैंस का दूध भी ले आया करता था। उसकी ओर देखकर शायद स्वास्थ्य उसकी भावनाओं को जानना चाह रहा है, यह समझते ही भीमा मुस्कुरा दी। वह एक क्षण के लिए तो हिचकिचाई।
किंतु फिर धीरे से बोली, भैया आप बुद्ध के साथ जाओ। यह कहकर उसने अपना मुंह मोड़ लिया जिससे वह अपने आंसू छिपा सके। भीमा ने स्वास्थ्य को यह कहते हुए अनेक बार सुना था कि वह बुद्ध के श्री चरणों में बैठकर साधना करना चाहता है और उसकी हार्दिक इच्छा थी कि वह अपनी इच्छा पूर्ति के लिए जाए। किंतु जब वह क्षण वास्तव में आ उपस्थित हुआ तो वह अपने दुख को छिपा नहीं पाई। उसी समय रूपक गांव से लौट आया और उसने भीमा को यह कहते सुना, बुद्ध के साथ चले जाओ। वह समझ गया कि विदाई का क्षण आ गया है। उसने स्वास्थ्य की ओर देखकर कहा, हाँ भैया, आप बुद्ध के साथ चले जाइए। सारा परिवार एकदम मौन हो गया। रूपक ने बुद्ध की ओर देखकर कहा, परम आदरणीय, मुझे आशा है कि आप अपने श्री चरणों में अध्ययन करने की अनुमति मेरे भाई को प्रदान करेंगे। मैं भी अब इतना बड़ा तो हो ही गया हूँ कि परिवार का पालन कर सकूँ। स्वास्थ्य की ओर मुड़कर उसने आंसू रोककर कहा, किंतु भैया, कृपा करके बुद्ध से पूछिए कि क्या आप घर आ सकेंगे और समय-समय पर हमसे मिलते रहेंगे। बुद्ध उठ खड़े हुए और स्नेहपूर्वक भीमा के सिर के बाल सहलाए। बच्चों, अब खाना खाओ। कल मैं आकर स्वास्थ्य को साथ ले जाऊंगा ताकि सभी साथ-साथ राजगृह जा सकें। मैं और सभी भिक्षुगण बोधि वृक्ष के नीचे आज रात विश्राम करेंगे। बुद्ध के द्वार पर पहुंचकर मुड़कर स्वास्थ्य की ओर देखा और कहा, कल सवेरे तुम्हें कुछ भी साथ लाने की आवश्यकता नहीं है। जो कपड़े तुमने पहन रखे हैं वे ही पर्याप्त हैं। उस रात सभी बच्चे बड़ी देर तक जागते रहे। विदा लेते हुए पिता की भांति स्वास्थ्य ने उनको अंतिम परामर्श देते हुए कहा कि तुम लोग एक दूसरे की और घर की देखभाल मिलजुल कर करना। वह हर एक को बड़ी देर तक अपनी छाती से चिपकाए रहा। आंसू रोकने में असमर्थ रहने पर भीमा जब अपने बड़े भाई की गोद में थी तो सीने से सिर लगाकर सुबक उठी, किंतु उसके बाद उसने अपना सिर उठाया, दीर्घ निश्वास लिया और भाई की ओर देखकर मुस्कुरा दी। वह नहीं चाहती थी कि स्वास्थ्य उसके आंसुओं से दुखी हो। तेल के दिए का धुंधला प्रकाश झोपड़ी में हो रहा था, किंतु इतना प्रकाश तो था कि स्वास्थ्य उसे मुस्कुराता देख सके। स्वास्थ्य को उसका मुस्कुराना अच्छा लगा।
अगले दिन सवेरे स्वास्थ्य की मित्र सुजाता उसे विदा करने आई। पिछली शाम को जब वह नदी तट की ओर जा रही थी तो उसने बुद्ध को देखा था और बुद्ध ने कहा था कि स्वास्थ्य अब भिक्षु संघ में सम्मिलित होगा। ग्राम प्रधान की पुत्री सुजाता स्वास्थ्य से आयु में दो वर्ष बड़ी थी और वह भी गौतम से सबोधि प्राप्ति से पहले मिल चुकी थी। सुजाता ने स्वास्थ्य को जड़ी बूटियों की औषधि बनाकर साथ ले जाने के लिए दी। उनकी संक्षिप्त बातचीत ही हो पाई थी, तभी उनके शिष्य आ गए। स्वास्थ्य का भाई और उसकी बहनें पहले ही जाग चुके थे और अपने भाई को विदा देने के लिए तैयार थे। राहुल ने प्रेम पूर्वक प्रत्येक भाई बहन से बातचीत की और उन्हें मनोबल पक्का रखने और एक दूसरे की देखभाल करते रहने की प्रेरणा दी। उसने वचन दिया कि हम जब भी उरुवेला के आसपास तक भी आएंगे तो तुम लोगों से मिलने अवश्य आएंगे। स्वास्थ्य के परिवारजन और सुजाता बुद्ध और भिक्षुओं के साथ नदी के तट पर गए और उन्होंने बुद्ध भिक्षुओं, राहुल तथा स्वास्थ्य को हाथ जोड़कर विदा किया। स्वास्थ्य के मन में हर्ष और भय की भावनाएं भरी हुई थी। यह पहला अवसर था जब वह उरुवेला गांव छोड़कर जा रहा था। बुद्ध ने कहा कि राजगृह पहुंचने में दस दिन लगेंगे। अधिकांश व्यक्ति तेजी से चलते हैं, किंतु बुद्ध और उनके भिक्षु धीरे धीरे और परम सहजता से चलते थे। जब स्वास्थ्य ने अपने कदम धीमे किए तो उसका हृदय शांत हो गया। उसने स्वयं को बुद्ध, धर्म और संघ के प्रति पूर्ण हार्दिकता के साथ समर्पित कर दिया। अब उसका यही मार्ग था। उसने उस भूमि और उन लोगों को जो उसके लिए पूर्णतः परिचित थे, अंतिम बार मुड़कर देखा और पाया कि सुजाता और उसके परिवारजन वन के वृक्षों की छाया से मिले हुए छोटे-छोटे काष्ठखंड मात्र दिख रहे हैं। स्वास्थ्य को प्रतीत हुआ कि बुद्ध विचरण का आनंद लेने के लिए ही चलते हैं और इस बात की चिंता ही नहीं करते कि वह कहाँ तक पहुँचेंगे। यही स्थिति सभी भिक्षुओं की थी। कोई भी अपने गंतव्य स्थान तक पहुँचने के लिए न तो चिंतित था और न अधीर। सभी के पग मद संतुलित और शांतिमय थे। ऐसा लगता था मानो सभी सामूहिक रूप से टहल रहे हों। कोई भी क्लांति का अनुभव नहीं करता, फिर भी वे प्रतिदिन खासा लंबा मार्ग तय कर लेते थे।
प्रतिदिन वे समीपस्थ गांव में रुकते और भिक्षाटन करते। वे मार्गों पर बुद्ध के पीछे एक पंक्ति बनाकर चलते। उनकी चाल गरिमामयी होती और श्वसन क्रिया तथा पग संचलन पर ध्यान केंद्रित रखते। यदि ग्रामवासी उनके भिक्षा पात्र में कुछ भोजन डालते तो वे रुक जाते। कुछ ग्रामीण तो मार्ग के दूसरी ओर खड़े होकर ही उनका सम्मान पूर्वक नमन करते। भोजन मिलने पर भिक्षु सभी लोग के कल्याणार्थ प्रार्थना करते। भिक्षाटन समाप्त कर लेने पर वे धीरे धीरे गांव छोड़कर कुछ वृक्षों या वास वा, वाले स्थान को खोजते। वे घेरा बनाकर बैठ जाते और भिक्षाटन में मिले खाद्य पदार्थों को समान रूप से बांट लेते और ध्यान रखते कि यदि किसी भिक्षु का भिक्षा पात्र खाली है तो उसे भी भोजन दे दिया जाए। बहुत पास के झरने से एक घड़ा पानी भर लाता और सम्मान पूर्वक बुद्ध के सामने रख देता। बुद्ध जब अपने हाथों की अंजुली फैलाते तो राहुल उनके हाथों पर जल डालकर साफ करता। ऐसा ही प्रत्येक भिक्षु के लिए करता हुआ वह अंत में स्वास्थ्य के पास आया। स्वास्थ्य के पास तब तक कोई भिक्षा पात्र नहीं था तो राहुल ने अपने भिक्षा पात्र का आधा भोजन केले के ताजे पत्ते पर रखकर अपने नए मित्र स्वास्थ्य को दे दिया। भोजन आरंभ करने से पूर्व भिक्षुओं ने हाथ जोड़े और सामूहिक रूप से मंत्रोच्चार किया। उसके बाद उन्होंने मौन रहकर सचेत भाव से प्रत्येक कौर को ग्रहण किया। भोजन के उपरांत कुछ भिक्षुओं ने चलित ध्यान किया तो कुछ ने बैठकर ध्यान साधना की और कुछ ने थोड़ी सी झपकी ली। जब दिन का सर्वाधिक गर्म भाग बीत गया तो वे फिर मार्ग पर चल पड़े और तब तक चलते रहे जब तक कि अंधेरा नहीं हो गया। रात्रि विश्राम के लिए सर्वोत्तम स्थान शांत उल्लासमय वन ही होता है। प्रत्येक भिक्षु का अपना आसन होता था और बहुत से भिक्षु उस पर पद्मासन लगाकर बैठकर आधी रात तक साधना करते रहते, फिर अपना चीवर चीवर बिछाकर सो जाते। प्रत्येक भिक्षु के पास दो चीवर होते थे, एक वह शरीर पर धारण किए होता और दूसरा वर्षा या शीत से रक्षा के लिए रखते। अन्य लोगों की भांति स्वास्थ्य भी ध्यान साधना करता रहा और वृक्ष की जड़ को तकिया बनाकर धरती पर ही सो गया।
दिन में चलते और रात में विश्राम करते हुए वे लोग दस दिनों में मगध की राजधानी राजगृह पहुँचे। स्वास्ति ने पहली बार नगर देखा था। सड़कों के किनारे पर घरों में निवासी बड़ी संख्या में रहते थे और सड़कों पर अश्वचालित वाहन चल रहे थे। हर ओर ऊंची ऊंची आवाज़ें और ठहाकों के स्वर गूंज रहे थे, किंतु भिक्षुओं का मौन जुलूस उसी प्रकार चल रहा था जैसे वे मौन भाव से वन प्रांतर अथवा धान के खेतों से विचरण करते चल रहे हों। कुछ नागरिक उन्हें देखने के लिए तनिक सा रुकते तो कुछ बुद्ध को पहचान कर उस उनके सम्मान में श्रद्धापूर्वक नमन करते। भिक्षु वर्ग उसी प्रकार शांत भाव से तब तक चलता रहता जब तक वे नगर के उस पार वेणुवन विहार नहीं पहुंच गए। समस्त विहार में त्वरित गति से यह समाचार फैल गया कि बुद्ध लौट आए हैं और कुछ क्षणों में ही 400 भिक्षु बुद्ध का स्वागत करने के लिए एकत्रित हो गए। बुद्ध ने अधिक कुछ नहीं कहा, केवल सभी की कुशल क्षेम और साधना अभ्यास के विषय में जानकारी प्राप्त की। उन्होंने स्वास्ति को सारिपुत्त को सौंप दिया, जो राहुल के भी आध्यात्मिक गुरु थे। सारिपुत्त वेणुवन विहार के श्रामणेरों के गुरु थे और वह लगभग पचास युवक श्रामणेरों के साधना अभ्यास का मार्ग निर्देशन करते थे। ये श्रामणेर विहार में तीन सालों से कम समय से आए हुए थे। विहार के प्रबंधाचार्य कौंडन्य नामक एक भिक्षु थे। राहुल से कहा गया कि वह विहार जीवन के आचरणों की जानकारी स्वास्थ्य को दे, यथा कैसे चलना है, किस प्रकार बैठना है, किस प्रकार खड़े होना है और कैसे अन्य लोगों को नमन करना है, किस प्रकार चलित ध्यान करना है, कैसे बैठकर धारणा ध्यान करना है और कैसे श्वसन क्रिया यानी प्राणायाम पर ध्यान देना है। उसने स्वास्थ्य को यह भी बताया कि भिक्षु को चीवर कैसे धारण करना है, कैसे भिक्षा पात्र पकड़ना है, कैसे प्रार्थना करनी है और कैसे अपना भिक्षा पात्र साफ रखना है। तीन दिनों तक स्वास्थ्य लगातार राहुल के साथ ही साथ रहा, जिससे वह इन सब बातों को भली प्रकार सीख सके। राहुल ने स्वास्थ्य को पूरे मनोयोग से सभी आचरण निर्देश बताए, समझाए, किंतु स्वास्थ्य समझता था कि ये सब कार्य सहज स्वाभाविक रूप से करने लगने के लिए उसे अभी वर्षों अभ्यास करना होगा। इन आधारभूत मार्ग निर्देशों के बाद सारिपुत्त ने स्वास्थ्य को अपनी कुटिया में बुलाया और भिक्षु द्वारा अपनाए जाने वाले शीलों की शिक्षा दी।
भिक्षु वह होता है जो गृह त्याग कर बुद्ध को गुरु, धर्म को आत्म जागृति का मार्ग और संघ को ऐसे समुदाय के रूप में स्वीकार करता है जो सद्धर्म मार्ग पर चलने में एक दूसरे को सहायता देता है। भिक्षु का जीवन सादगी और विनम्रता से परिपूर्ण होता है। भोजन के लिए भिक्षाटन करने से अहंकार शून्यता आती है। भिक्षाटन अन्य लोगों के साथ संपर्क साधने का एक माध्यम भी होता है, जिससे उन्हें यह समझने में सहायता की जा सके कि प्रेम और सौहार्द का मार्ग क्या है, जिसकी शिक्षा बुद्ध देव सबको देते हैं। दस वर्ष पूर्व स्वास्ति और उसके मित्रों ने बोधि वृक्ष के नीचे बुद्ध को यह देशना करते सुना था कि आत्म जागृति का मार्ग ही प्रेम और प्रज्ञा का मार्ग है। इसीलिए सारिपुत्त ने स्वास्ति को जो कुछ कहा उसे वह अच्छी तरह हृदयगम कर सका। यद्यपि सारिपुत्त का मुखमंडल गंभीर था, किंतु उनकी आंखों और मुस्कान में अपार प्रेम और करुणा का तेज भी था। उन्होंने स्वास्ति से कहा कि शीघ्र ही एक दीक्षा समारोह होगा, जिसमें उसे भिक्षु संघ में सम्मिलित करने के लिए प्रवृज्जा दी जाएगी। उन्होंने यह भी बताया कि उस अवसर पर क्या-क्या शब्द उच्चारण करने हैं। सारिपुत्त ने स्वयं ही दीक्षा समारोह की अध्यक्षता की, जिसमें बीस भिक्षुओं ने भाग लिया। उस अवसर पर बुद्ध और राहुल भी उपस्थित थे, जिससे स्वास्ति को विशेष प्रसन्नता हुई। सारिपुत्त ने मौन भाव से एक गाथा मन ही मन पढ़ी और स्वास्ति के सिर के बालों के कुछ गुच्छे काटे। फिर उन्होंने वह राहुल को दे दिया, जिससे स्वास्ति के सिर का पूर्णतः मुंडन किया। सारिपुत्त ने स्वास्ति को तीन चीवर, एक भिक्षा पात्र और एक घड़ा दिया। राहुल ने उसे सिखा ही दिया था कि चीवर कैसे धारण करना है, इसीलिए स्वास्ति ने बिना कठिनाई के चीवर धारण कर लिया। वह बुद्ध तथा उपस्थित अन्य भिक्षुओं के समक्ष अपना आभार व्यक्त करने के लिए प्रणत हुआ। बाद में उस दिन प्रातः उसने पहली बार प्रव्रजित भिक्षु के रूप में भिक्षाटन किया। वेणुवन विहार के भिक्षु कई दलों में विभक्त होकर राजगृह में भिक्षाटन करते थे। स्वास्ति जिस दल में था उसके नेता सारिपुत्त थे।
उस दिन वातावरण ठंडा था। सजगता सहित दोपहर का भोजन कर लेने के बाद प्रत्येक भिक्षु ने अपना पात्र धोकर साफ किया और अपना अपना आसन जमीन पर बिछाकर बुद्ध की ओर मुख करके बैठ गए। वेणुवन की गौरैया चिड़िया निडर होकर भिक्षुओं के बीच आ जाती और कुछ बांसों के सबसे ऊंची टहनी पर जा बैठी थी। स्वास्ति ने देखा कि राहुल बुद्ध के ठीक सामने बैठा है। वह पंजों के बल चलता हुआ वहां तक गया और राहुल के बराबर ही आसन डालकर बैठ गया। सभी पद्मासन पर बैठे हुए थे। शांत और गरिमापूर्ण वातावरण में सभी मौन थे। स्वास्ति जानता था कि सभी सजगता से श्वसन क्रिया पर ध्यान केंद्रित कर रहे थे और बुद्ध की देशना आरंभ होने की प्रतीक्षा कर रहे थे। बांसों से बना मंच बस इतना ही ऊंचा था कि हर कोई बुद्ध को भली भांति देख सके। बुद्ध एकदम सहज थे, किंतु समूचा वातावरण गरिमापूर्ण था। जब उन्होंने एकत्र भिक्षुओं को देखा तो उनकी आंखों से प्रेममय करुणा की वर्षा हो रही थी। उनकी आंखें जब स्वास्ति और राहुल पर टिकी तो वह मंद मंद मुस्कुराए और अपनी देशना आरंभ की। आज मैं आपसे भैंसों की देखभाल की चर्चा करूंगा। अच्छे चरवाहे को क्या-क्या आना चाहिए और उसे क्या कुछ करना चाहिए। जो भैंसों की ठीक से देखभाल करता है वह अपने भैंसों को आसानी से पहचानता भी है। हर एक भैंसे की प्रकृति और प्रवृत्तियों को जानता है वह। वह जानता है कि कैसे उन्हें नहलाना है, उनके घावों को कैसे ठीक रखना है, धुएं के माध्यम से मच्छरों को कैसे भगाना है, उनके चलने के लिए एक उचित उचित स्थान कैसे खोजना है, उनसे प्रेम करना है, उनके लिए सुरक्षित एवं उथला स्थान देखना है, उनके लिए ताज़ी घास और पानी ढूंढना है, चरागाहों को सुरक्षित कैसे रखना है और कैसे अधिक उम्र के भैंसों को छोटे भैंसों के लिए आदर्श बनाना है। सुनो भिक्षुओं, जैसे चरवाहा अपने हर भैंसे को पहचानता है, उसी प्रकार भिक्षु को अपने शरीर के प्रत्येक अनिवार्य तत्व को जानना चाहिए।
जैसे चरावाहा हर भैंसे की प्रकृति और प्रवृत्तियों को जानता है, उसी प्रकार भिक्षु को जानना चाहिए कि शरीर, वाणी और चित्त के कौन-कौन से कार्य अच्छे हैं और कौन से बुरे। जैसे चरावाहा अपनी भैंसों को रगड़ रगड़ कर नहलाता है, भिक्षु को अपने मन और शरीर को इच्छाओं, राग, क्रोध और वितृष्णा के मैल से कैसे शुद्ध रखना चाहिए। जब बुद्ध देशना दे रहे थे तो उन्होंने स्वास्थ्य पर से दृष्टि नहीं हटाई। स्वास्थ्य ने अनुभव किया कि बुद्ध की देशना का स्रोत वही है। उसे याद आया कि वर्षों पहले जब वह बुद्ध के पास बैठता था तो बुद्ध पूछते थे कि तुम भैंसों की देखभाल कैसे करते हो, सभी कामों को विस्तार से बताओ। अगर वह ये सब बातें उन्हें नहीं बताता तो राजमहलों में पला बड़ा राजकुमार भला भैंसों की देखभाल की इतनी बातें कैसे जान सकता था। यद्यपि बुद्ध सामान्य स्वर में ही देशना कर रहे थे, किंतु उनका स्वर हर शब्द एकदम स्पष्ट का सा था। उनका एक एक शब्द हर कोई समझ रहा था। जिस प्रकार चरावाहा भैंसों के घावों की देखभाल करता है, भिक्षु को अपने इंद्रिय, आँख, नाक, कान, जिह्वा, शरीर और चित्त पर नज़र रखनी चाहिए, जिससे वे आसक्तियों में भ्रमित न हो जाए। जैसे चरावाहा आग जलाकर धुएं के द्वारा भैंसों को मच्छरों से रक्षा करता है, उसी प्रकार भिक्षु को भी उपदेशों का प्रयोग करके जागृत रहना चाहिए, जिससे वह अपने आसपास के लोगों को दिखा सके कि शरीर एवं चित्त को अभीप्साओं के शिकार होने से कैसे बचाया जा सकता है। जैसे चरावाहा भैंसों के आवागमन के लिए सुरक्षित रास्ते तलाश करके रखता है, भिक्षु को उन मार्गों से बचना चाहिए जहाँ ख्याति, धन एवं इंद्रिय सुख की कामना जागे, जैसे होटल व थिएटर में जाना। जिस प्रकार चरावाहा अपनी भैंसों से प्रेम करता है, ठीक उसी प्रकार ध्यान के आनंद और शांति की चाह एक भिक्षु को रखनी चाहिए। जिस प्रकार चरावाहा भैंसों के लिए ताजी घास और पानी की खोज करता रहता है, भिक्षुओं को सम्यक जागरूकता के चार चरणों को जानना चाहिए, जो निर्वाण की दिशा में बढ़ने के सबल होते हैं।
जिस प्रकार चरवाहा खेतों को भैंसों द्वारा जरूरत से ज़्यादा चरने से बचाता है, उसी प्रकार भिक्खु को अपने निकट के उस समाज से संपर्क बनाए रखना चाहिए जिससे वह भिक्षा प्राप्त करता है। जिस प्रकार चरवाहा बड़े भैंसों को छोटी आयु के भैंसों के लिए आदर्श के रूप में प्रयोग करता है, भिक्खु को वैसे ही वयोवृद्धों के ज्ञान और अनुभवों पर निर्भर करना चाहिए। ओ भिक्खुओं, जो भी इन ग्यारह बातों पर आचरण करता है वह छह वर्षों के अभ्यास द्वारा अरहत बन सकता है। स्वास्ति आश्चर्यपूर्वक सब कुछ सुनता रहा। बुद्ध को वह हर बात याद थी जो दस वर्ष पहले उसने उनसे कही थी और उसकी हर बात को बुद्ध ने भिक्खुओं द्वारा तपस्या के मार्ग पर चलने का साधन बनाने के लिए प्रयोग किया था। यद्यपि स्वास्ति जानता था कि बुद्ध समस्त भिक्खु समुदाय को संबोधित कर रहे थे, उसके मन पर इस बात की स्पष्ट छाप थी कि मानो बुद्ध सीधे उसे ही संबोधित कर रहे हों। उनके वचन ऐसे थे जो सीधे हृदय को छूने वाले थे। हालांकि छह इंद्रियां, चार आर्य सत्यों और सम्यक जागरूकता के चार चरण सरीखी गूढ़ शब्दावली को स्वास्ति समझ नहीं सका था। वह राहुल से पूछकर इनके अर्थ को बाद में भली प्रकार जान लेगा, किंतु बुद्ध की देशना का मूल भाव वह समझ गया था। बुद्ध की देशना चल रही थी। वह उपस्थित भिक्खुओं को भैंसों के चलने के लिए सुरक्षित मार्ग चुनने के विषय में बता रहे थे। अगर उस मार्ग में बहुत से कांटे होंगे तो वे भैंसों को चुभ जाएंगे, जिनसे उन्हें घाव लगेंगे। घाव पक सकते हैं और यदि चरवाहे को पता नहीं हो कि घावों को कैसे ठीक करना है तो भैंसों को बुखार हो सकता है और वह मर भी सकता है। सम्यक धर्म मार्ग का आचरण करना भी वैसा ही है। यदि भिक्खु सम्यक धर्म मार्ग नहीं जान लेता तो उसका मन तथा शरीर घायल हो सकते हैं। लोभ और क्रोध उसके घावों को और भी विषाक्त बना सकते हैं और स्थिति इस सीमा तक पहुंच सकती है कि निर्वाण का मार्ग ही अवरुद्ध हो जाए। बुद्ध बोलते बोलते थोड़ा रुके। उन्होंने स्वास्ति को संकेत से अपने पास आने को कहा। स्वास्ति हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। बुद्ध मुस्कुरा रहे थे।
उन्होंने स्वास्थ्य का उपस्थित भिक्षुओं से परिचय कराते हुए कहा, दस वर्ष पहले मेरी भेंट स्वास्थ्य से गया के समीप एक वन में हुई थी, जब मुझे सबोधि की प्राप्ति नहीं हुई थी। उस समय यह ग्यारह वर्ष का था। स्वास्थ्य की लाई हुई कुशा से मैंने आसन बनाया था, जिस पर मैं बोधि वृक्ष के नीचे बैठा था। भैंसों की देखभाल की जो भी बातें मैंने अभी बताई हैं, वे सब मैंने इसी से सीखी थी। मैं जानता था कि यह बहुत अच्छा चरवाहा है और आज मैं जानता हूँ कि यह एक श्रेष्ठ भिक्षु भी बनेगा। सभी की आँखें स्वास्थ्य पर लगी थी। उसके कान और गाल एकदम लाल हो उठे। सभी लोगों ने हाथ जोड़कर उसको नमन किया और उसने भी सभी को नमन किया। सचेत श्वसन क्रिया की सोलह विधियाँ बताने की राहुल को आज्ञा देते हुए बुद्ध ने अपनी देशना समाप्त की। राहुल ने खड़े होकर हाथ जोड़े और घंटा ध्वनि के समान स्पष्ट स्वर के प्रत्येक विधि का वर्णन किया और भिक्षु समुदाय को नमन किया। बुद्ध उठ खड़े हुए और मंद गति से अपनी कुटिया में चले गए। उनके बाद सभा में आए सभी भिक्षुओं ने अपने अपने आसन उठाए और धीरे धीरे वन में अपने अपने स्थानों पर चले गए। कुछ भिक्षु कुटिया में रहते थे। बहुत से भिक्षु वास के वृक्षों के नीचे ही खुले में सोते और ध्यान साधना किया करते थे। जब बहुत तेज वर्षा होती तो वे लोग अपने आसन उठाकर कुटियाओं में या प्रार्थना कक्षों में शरण ले लेते थे। स्वास्थ्य के आचार्य सारिपुत्र ने राहुल के पास ही खुले में उसके रहने का स्थान नियत किया था। जब राहुल छोटा ही था तो वह आचार्य की कुटिया में रहता, वही उसके मार्गदर्शक थे। अब उसे वास वृक्षों के नीचे रहने का स्थान दिया गया था। राहुल के साथ रहने का स्थान पाकर स्वास्थ्य बहुत प्रसन्न था। उसी दिन तीसरे प्रहर बैठकर ध्यान साधना करने के पश्चात स्वास्थ्य ने अकेले ही चलित ध्यान का अभ्यास शुरू किया। उसने एकांत मार्ग मार्ग चुना जिस पर किसी से मिलना न हो, किंतु उसने पाया कि श्वसन क्रिया पर ध्यान करते रहना कठिन कार्य है। उसका ध्यान अपने भाई बहनों और घर की ओर चला गया। नैरंजना नदी की ओर जाता हुआ मार्ग उसकी स्मृति में कौंध गया। उसने देखा कि छोटी सी भीमा ने अपने आँसू छिपाने के लिए मुँह नीचा कर लिया है और रूपक अकेले ही राम धूल की भैंसों की देखभाल कर रहा है।
उसने इन विचारों को चित्त से हटा देने और अपना ध्यान अपने पद संचलन और श्वसन क्रिया पर केंद्रित करने का प्रयास किया। उसे इस बात पर शर्म आई कि वह अपने अभ्यास में नहीं जुट पाया। वह बुद्ध के विश्वास के योग्य नहीं है। चलित ध्यान करने की इस चेष्टा के बाद उसने सोचा कि इस विषय में वह राहुल से सहायता मांगेगा। इसके अलावा और भी बातें थी जो बुद्ध ने अपनी देशना के समय आज प्रातः कही थी, जिन्हें वह पूरी तरह से समझ नहीं पाया था। उसे विश्वास था कि उन बातों को राहुल समझा देगा। राहुल के विषय में सोचते ही वह उत्साहित और शांत हो गया। इससे उसे अपने श्वसन क्रिया एवं पग संचलन पर ध्यान लगाना आसान हो गया। स्वास्थ्य को राहुल की खोज नहीं करनी पड़ी, क्योंकि वह स्वयं ही उसे ढूंढता हुआ आ गया। वह स्वास्थ्य को लेकर बाँस के वृक्ष के नीचे अपने स्थान पर आ गया और कहा, आज अपराह्न में मैं मान्य आनंद से मिला था। वह तुमसे उस समय की सभी बातें जानने के बहुत इच्छुक थे जब जब तुम पहली बार बुद्ध से मिले थे। राहुल, ये मान्य आनंद कौन है? वह शाक्य वंश के एक राजकुमार है और बुद्ध के चचेरे भाई हैं। वह सात वर्ष पूर्व ही भिक्खु बने हैं और आज श्रेष्ठतम शिष्यों में उनकी गणना होती है। वही महान गुरु के स्वास्थ्य का ख्याल रखते हैं। मान्य आनंद ने हम लोगों को कल शाम अपनी कुटिया में आने के लिए कहा है। बुद्ध जब गया वन में तपस्या कर रहे थे, उस समय के विषय में तो मैं भी सब कुछ जानना चाहूँगा। क्या बोधिसत्व ने आपको अभी तक वह सब नहीं बताया? बताया तो है, किंतु विस्तार से नहीं। मुझे विश्वास है कि उस समय की बहुत सी बातें तुम बता सकोगे। बातें तो बहुत अधिक नहीं हैं, लेकिन मुझे जो भी याद है अवश्य बताऊंगा। राहुल, मान्य आनंद कैसे व्यक्ति हैं? मुझे उनसे मिलने में कुछ घबराहट हो रही है। चिंता बिल्कुल भी मत करो, वे बहुत दयालु एवं मैत्रीपूर्ण हैं। मैंने उन्हें जब तुम्हारे परिवार के विषय में बताया तो वह बहुत हर्षित हुए। राहुल जब उठकर चलने को हुआ तो स्वास्थ्य ने उसका चीवर पकड़ लिया और कहा, आप कुछ देर और नहीं रुक सकते? मैं आपसे कुछ बातें पूछना चाहता हूँ। आज सवेरे देशना में बुद्ध ने ग्यारह बातों की चर्चा की थी, जिनका पालन भिक्खु को करना चाहिए, लेकिन मुझे वे सभी बातें याद नहीं रही। क्या आप मुझे वे बातें दोबारा बता सकेंगे?
मैं स्वयं उनमें से नौ बातें ही याद रख पाया हूँ। चिंता मत करो, कल वे सब बातें मान्य आनंद से पूछ लेना। क्या आपको विश्वास है कि मान्य आनंद को वे सभी बातें याद होंगी? निश्चय ही, यदि वे एक सौ ग्यारह होती तो भी वे मान्य आनंद को याद होती। तुम अभी उनको जानते नहीं, किंतु यहाँ सभी उनकी प्रखर स्मरण शक्ति के प्रशंसक हैं। बुद्ध जो कुछ भी कहते हैं, उनकी छोटी से छोटी बात तक को पूर्ण शुद्धता के साथ वे दोहरा सकते हैं। यहाँ सभी उनको बुद्ध का सर्वाधिक ज्ञान संपन्न शिष्य मानते हैं। जब भी कोई बुद्ध की देशना की कोई बात भूल जाता है तो वह मान्य आनंद से पूछ लेता है। कभी-कभी श्रमण वर्ग अध्ययन सत्रों का आयोजन करता है तो मान्य आनंद बुद्ध की आधारभूत शिक्षाओं को सुनाते हैं। तब तो हम बहुत ही भाग्यवान हैं। हम प्रतीक्षा करेंगे और कल उनसे पूछ लेंगे। लेकिन मैं आपसे कुछ और भी पूछना चाहता हूँ कि चलित ध्यान करते समय आप मन को कैसे शांत करते हैं? क्या तुम यह कहना चाहता चाहते हो कि चलित ध्यान के समय तुम्हारे मन में अन्य विचार आ जाते हैं, जैसे कि अपने परिवार की याद आना? स्वास्थ्य ने अपने मित्र का हाथ पकड़ लिया। आपको कैसे यह सब ज्ञात हुआ? मेरे साथ ठीक यही बीती है। पता नहीं क्यों आज शाम मुझे अपने परिवारजनों की बहुत ज़ोर से याद आई। मुझे बड़ा खराब लगा। शायद मुझसे सद्धर्म पालन का संकल्प दृढ़ नहीं है। मैं आपके और बुद्ध के समक्ष शर्मिंदा अनुभव करता हूँ। राहुल ने कहा, इसमें शर्मिंदा होने की क्या बात है? जब मैं पहले बुद्ध के संग में आया था तो मुझे अपने माता, अपने दादा और अपनी दादी की बहुत याद आई। कई रातों तक मैं आसन में मुँह छिपाए अकेला रोता रहा। मुझे पता है कि मेरी माँ, दादाजी और दादी को भी मेरी बहुत याद आई होगी, लेकिन कुछ दिनों के बाद सब सामान्य हो गया। राहुल ने स्वास्ति को हाथ पकड़कर खड़ा किया और मित्र भाव से उसको गले लगा लिया। तुम्हारी भाई बहनें बड़ी प्यारी हैं। यह सर्वथा स्वाभाविक है कि तुम्हें उनकी याद आए, लेकिन तुम शीघ्र ही अपने इस नए जीवन के अभ्यस्त हो जाओगे। हमें यहाँ बहुत सारे काम करने हैं। हमें निरंतर साधना अभ्यास और अध्ययन करना चाहिए। लेकिन सुनो, जब भी मुझे अवसर मिलेगा मैं तुम्हें अपने परिवार के विषय में बताऊंगा, ठीक है ना?
स्वास्ति ने राहुल का हाथ अपने दोनों हाथों में थाम लिया और स्वीकृति में सिर हिला दिया। इसके बाद राहुल अपने कपड़े धोने चला गया और स्वास्ति झाड़ू लेकर रास्ते में पड़ी बांस की पत्तियां साफ करने लगा।